दोस्तों, आज की वीडियो में एक काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक पे अपन बात करने वाले हैं। साथ में एक लेटेस्ट judgement के landmark जो judgement होने वाला है, जो कि बच्चों को लेकर बार बार जो परेशानी आती रहती है, इसके बारे में पूरी डिटेल में अपन बात करने वाले हैं। इस वजह से वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए दोस्तों, होता है क्या कि जब भी कोई पति और पत्नी के बीच में डिस्प्यूट का मामला होता है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत आ जाती है बच्चों को लेकर। जी हाँ, अब बच्चे जैसे माइनर है, छोटे बच्चे हैं, पाँच साल से छोटा बच्चा है, वो माँ के पास रहेगा, माँ के पास रहेगा, ठीक है। कई जगह माँ ऐसा करती है कि बच्चे को भी ब्लैकमेल करने लग जाती है, बच्चे को पिता से बात नहीं कराती है, मिलने नहीं देती है, उसके बच्चे के जगह वो कहीं ना कहीं गलत डिमांड करती है, इस टाइप से रहती है। तो ऐसा एक मामला आता है कर्नाटका high कोर्ट में, जो कि चार जुलाई 2024 को अभी हाल ही में आता है, एक महीने पहले का एक judgement है। बहुत अच्छा landmark judgement है, जिसमें पूरा, ऐसे तो कई सारी होती है भाई, खुद के बच्चे को अगर पिता अपहरण करता है, किडनैपिंग करता है तो कोई अपहरण नहीं माना जाता है, लेकिन कहीं जगह पुलिस इसको जानबूझ के अपहरण का मुकदमा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ इकसठ का मुकदमा बना देती है, लेकिन उसके बावजूद भी परेशान होते हैं, पुलिस उसको परेशान करती है, पति कहेंगे परेशान होते हैं, इस चीज़ से हमेशा डरे रहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। कर्नाटका high कोर्ट ने हाल ही में बोला है एक judgement में क्लियरली कि भाई पिता जो एक नेचुरल गार्जियंस होता है, जी हाँ, मतलब जो एक तरह, एक तरह से ये होता है गार्जियंस एक्ट जो बना हुआ है, गार्जियंस एक्ट अठारह सौ नब्बे में जो बना हुआ था एक्ट, उसमें क्लियरली बताया गया था, जिसको संरक्षण की परिभाषा बताया गया कि पिता एक नेचुरल गार्जियंस होता है। जी हाँ, मतलब बच्चों का जो पिता होता है वो नेचुरल गार्जियंस होता है पहला, उसके बाद सेकेंडरी होती मदर होती है। पहली नेचुरलिटी जो संरक्षण का है, संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन बना हुआ, जिसकी धारा छः क्लियरली बताई गई है, इसमें पूरा एक्सप्लेन कर दिया गया है कि भाई जो संरक्षण है पिता का ही होता है, चाहे वो छोटा बच्चा माइनर हो चाहे वो बड़ा हो, सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी, पहली जिम्मेदारी पिता की ही होती है। मान लीजिए उसकी टेक केयर मदर कर रही है, पाँच साल का छोटा बच्चा है, दूध पीता है, सब कुछ करता है, तो उसके कहने से पिता ही फिर भी जिम्मेदारी उठाता रहता है, उसका मेंटेनेंस देता रहता है, सब कुछ देता रहता है। लेकिन कहीं जगह महिला इसका गलत यूज करती है। आज की डेट पे देखा जाए, देखिए दोनों के बीच की लड़ाई है, लेकिन उसमें कहेंगे से उस बच्चे से बात नहीं कराना, उससे अपने पिता को दूर कर देना, उसके माइंड में बड़ा हो गया पाँच साल सात साल का तो उसको गलत फहमियाँ डाल देना, तो इस टाइप से कहेंगे बच्चों का पूरा फ्यूचर खराब हो जाता है। अब यहाँ पे एक मामला ये होता है कि शाम के समय पे दो साल का एक बच्चा था, उसको पिता से बातचीत करने नहीं दे रही थी पत्नी, तो उसको पिता भगा के लेके चला गया। उसके बाद पत्नी पुलिस थाने में जाती है, एफ आई आर दर्ज कराती है भाई कि मेरे बच्चे को अपहरण करके ले गया। पुलिस यहाँ पे एफ आई आर दर्ज भी कर लेती है। उसके बाद ये पति के पास जाता है तो पति इसको डायरेक्टली high कोर्ट 482 में चला जाता है। 482 जाने के बाद high कोर्ट के जस्टिस साहब बोलते हैं कि भैया ये कोई अपहरण का मामला नहीं है, ये कोई नाजायज़ औलाद नहीं है, खुद की औलाद है। मतलब संपत्ति, अगर खुद की संपत्ति और खुद का बच्चा है तो उसकी संरक्षण की जिम्मेदारी खुद की होती है, कोई अपहरण नहीं होता है। अब बेटा बाप का है, ठीक है, नेचुरल गार्जियंस पहले पिता है, उसकी एक जिम्मेदारी कि उसको उसके बेटे से मिलने नहीं दिया जा रहा, उससे बातचीत नहीं किया जा रहा, तो फिर पिता क्या करेगा? उसी बच्चे को लेकर ब्लैकमेलिंग किया जाएगा तो फिर पिता क्या करेगा? ये करेगा भैया, वो अपने बच्चों को अपने पास रखेगा, क्योंकि उसकी संरक्षण की जिम्मेदारी, उसके फ्यूचर की टेंशन उसको रहती है हमेशा कहीं न कहीं से। तो इस सिचुएशन में कहीं न कहीं से महिलाएं इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि भैया बच्चों को आप कभी भी ब्लैकमेल नहीं करें। कई सारे केसों में हम देखते हैं, ऐसा नहीं पर्टिकुलर, लेकिन कई केसों में कई महिलाएँ होती हैं जो बच्चों के नाम से ही पैसों की डिमांड करती रहती है, जो कि बिल्कुल नाजायज़ गलत चीज़ है ये चीज़। बच्चे चाहे पति और पत्नी की कैसी भी लड़ाई हो, बच्चों को गलत उसमें गाइडलाइन मत दीजिए, गलत उनके माइंड में मत डालिए, चाहे वो पिता हो चाहे वो माँ हो, दोनों की नीड सबसे ज़्यादा बच्चों को होती है। और कहीं ना कहीं कोशिश करिए, अगर आपके बच्चे हो चुके तो एक रिलेशनशिप को बाउंडिंग करिए, स्ट्रॉन्ग करिए, तभी जाके आपके बच्चों की अच्छे से परवरिश हो पाएगी। अन्यथा अगर आप बच्चों को लेकर, मेंटेनेंस को लेकर इस तरह से भेड़ बाट करोगे तो दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे जजमेंट बहुत पंद्रह पेज का है, जिसमें संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के बारे में बताया, गार्जियंस एक्ट अठारह सौ नब्बे के बारे में बताया गया, और पूरी तरह से तीन सौ इकसठ और तीन सौ तिरसठ की डेफिनेशन, तीनों की डेफिनेशन क्लियरली बताया गया कि भैया इसमें परिभाषित कर दिया गया है कि भैया किस पे तो अपहरण का मुकदमा बनेगा, किस पे नहीं। कोई नाजायज औलाद नहीं होती, खुद के पिता की एक औलाद होती है, एक नेचुरल गार्जियंस होता है, वो पिता होता है। संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा भी क्लियर, छः धारा क्लियर करती है कि भाई पिता की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इस वजह से पिता से आपको या तो मिलाना पड़ेगा, बातचीत करना पड़ेगा, विजिटिंग कस्टडी तो मिलाना पड़ेगा, अन्यथा आप कंटेम्प्ट कोर्ट भी जाएगी, कस्टडी पिता के पास चले जाएगी, फिर आप अपहरण का केस या पुलिस के साथ करोगे कुछ भी तो होने जाना वाला कुछ भी नहीं है। इस जजमेंट को हर किसी के लिए इतना इंपॉर्टेंट जजमेंट है। मॉन मैन पार्ट मैंने आपको बताया इसमें कि भैया यहाँ पे पूरा गार्जियंस एक्ट की भी भाषा अठारह सौ नब्बे में बना हुआ, उसका उन्नीस सौ छप्पन में संरक्षण अधिनियम एक्ट भी बना, सबके बारे में पूरा जजमेंट बताया। कम से कम पंद्रह पेज का जजमेंट है। इसमें मोटी मोटी जो चीज़ें मैं आपको बता दिया कि भैया किसी भी पिता पे अगर चाहे वो एक साल का बच्चा है, दो साल का बच्चा है, उस पर किसी भी प्रकार का अपहरण का मामला नहीं बनेगा। दिल्ली high court judgement दे रखा है, सुप्रीम कोर्ट दे रखा है, लेकिन ये वाला जो कर्नाटका का high कोर्ट का जजमेंट जो है landmark judgement रहेगा, क्योंकि इसमें पूरा एक्सप्लेन कर दिया गया है। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाके आपको प्रोफाइल पे दिख रहा होगा नाम, या फिर आप जजमेंट में जाके इसको पूरा रीड कर लेना। ज़्यादातर जो लोग परेशान हैं, ज़्यादातर जो परेशान रहते हैं इस तरह से बच्चों से बातचीत नहीं होने देती है, उनके लिए वीडियो काफ़ी एक तरह से कहते हैं लाभदायक होने वाला। फिलहाल आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।